नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रीट एग्ज़ाम को लेकर जो हाई कोर्ट में याचिका लगाई गई है उसी का अपडेट इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूं। किस वजह से हाई कोर्ट में रीट की भर्ती पर ये याचिका लगाई गई, चुनौती दी गई। यहाँ पे देखिए, रीट 2021 व एनसीटीई की गाइडलाइन को हाईकोर्ट में चुनौती। आज की ही न्यूज़ है दोस्तों, ये जयपुर से न्यूज़ है। आप सभी जानते हैं कि काफ़ी समय से हमारे rajasthan में लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड को लेकर जो विवाद चल रहा है, लेवल फर्स्ट में बीएड विद्यार्थियों को शामिल करने को लेकर काफ़ी टाइम से बात चल रही थी, लेकिन सरकार ने जो नोटिफिकेशन अभी रिलीज़ किया है 11 तारीख को, उसमें ये क्लियर मेंशन कर दिया था कि लेवल फर्स्ट केवल बीएसटी वालों के लिए ही है, बीएड धारी उसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं और इसी बात को न्यायालय में चुनौती दी गई है। अब देखिए न्यूज़ में आ, सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे, अगली सुनवाई कब होने वाली है ये भी जानकारी इसमें दी गई है। तो हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है, शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 के लेवल प्रथम में बीएड धारकों को शामिल नहीं करने के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका पेश की गई है। याचिका में संभवतः 15 जनवरी जनवरी को सुनवाई हो सकती है, तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 15 जनवरी को यहाँ पे सुनवाई हो सकती है और आगे भी जा सकती है डेट, लेकिन 15 को भी हो सकती है। खंडपीठ के समक्ष पेश याचिका में राज्य सरकार की 11 जनवरी को जारी परीक्षा नोटिफिकेशन व एनसीटीई की 23 अगस्त 2010 की गाइडलाइन को चुनौती दी गई है। याचिका में याचिका में एनसीटीई की गाइडलाइन को असंवैधानिक घोषित करने की गुहार करते हुए कहा कि जब गाइडलाइन ही गलत है तो फिर उनके आधार पर रीट की नोटिफिकेशन कैसे सही हो सकती है। इसके अलावा बीएड धारकों को रीट लेवल प्रथम में शामिल नहीं करने व केवल बीएसटीसी धारकों को शामिल करने का भी आधार बनाया है। लुबना फातिमा की ओर से दायर याचिका में केंद्र व राज्य सरकार, एनसीटीई के चेयरमैन, रीट समन्वयक सहित अन्य को पक्षकार बनाया है। याचिका में कहा कि बीएड धारकों को शामिल नहीं किया गया है और केवल उनसे कम योग्यता वालों को, बीएसटीसी वालों को शामिल किया गया है। ठीक है, और अंत में ये बात कही गई है कि यह शिक्षा के अधिकार कानून के खिलाफ है, क्योंकि कानून यह कहता है कि बच्चों को उच्च स्तरीय व गुणवत्तायुक्त शिक्षा से वंचित नहीं किया जा सकता। ऐसे में रीट लेवल प्रथम में बीएड व अन्य उच्च योग्यता वालों को शामिल नहीं करना संविधान के प्रावधानों के अनुसार गलत है। तो ये आज का अपडेट है। <clears throat> ये न्यूज़ और देख सकते हो आप। 4 साल बाद निकली रीट की विज्ञप्ति को हाईकोर्ट में चुनौती, वही बातें दी गई है इसमें। ठीक है, तो अब पंद्रह जुलाई, जुलाई सॉरी नहीं, पंद्रह जनवरी को अब इसकी सुनवाई होगी। देखते हैं आगे का क्या अपडेट रहना है। और मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि इन बातों को केवल आपको न्यूज़ की तरह ही रहना है, आपकी जो पढ़ाई है वो बाधित नहीं होनी चाहिए दोस्तों।
इसी के साथ अगर आप लाइव क्लासेस के माध्यम से घर बैठे अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर प्लस सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन करके लाइव क्लासेस आप देख सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर कई फ्री स्पेशल क्लासेस भी रहती है जिन पर आप टेस्ट देकर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। ठीक है, इसी के साथ हर कक्षा के बाद यहाँ पे पीडीएफ के नोट्स दिए जाते हैं। इसी के साथ rajasthan का कोई सा भी एग्ज़ाम हो, आरएस, एसआई, रीट, लेवल फर्स्ट, सेकंड, पटवार, एसीएफ, कांस्टेबल, सभी परीक्षाओं की ऑनलाइन तैयारी आप यहाँ पे अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर आप कर सकते हैं। और कई टॉप एजुकेटर यहाँ पे लाइव पढ़ाते हैं। और अनअकैडमी ज्वाइन करते समय आपको एक Referral Code का यूज़ करना है जो कि है विशाल थ्री सिक्स, जिससे आपको टेन परसेंट का इसमें डिस्काउंट मिलेगा। और प्ले स्टोर से आप इसका ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए अपडेट, नई जानकारी के साथ। तो चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।